दोस्तों, vishal pandey बिग बॉस में एक कंट्रोवर्शियल कंटेस्टेंट बनकर सामने आए, लेकिन उन्हें लोगों का प्यार भी बहुत मिला और प्रसिद्धि भी। इस वीडियो में हम विशाल की फेमस होने और बिग बॉस तक पहुंचने की कहानी जानेंगे, साथ ही जानेंगे उनके बारे में और भी कई इंटरेस्टिंग बातें, इसीलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें। तो चलिए करते हैं शुरू से बात। 21 नवंबर 1998 को मुंबई महाराष्ट्र में vishal pandey का जन्म हुआ और मुंबई में ही वो पले बढ़े। बात करें विशाल की फैमिली की तो उनकी फैमिली में माँ, पापा और एक छोटी बहन है। विशाल ने अपनी स्कूलिंग मुंबई के एक प्राइवेट स्कूल से पूरी की और ग्रेजुएशन विशाल ने Thakur college of science and commerce से पूरी की। विशाल की फैमिली चाहती थी कि वो MBA करें, लेकिन विशाल अलग ही दिशा में कदम बढ़ा चुके थे। वो कॉलेज के टाइम से ही फैशन शोज और मॉडलिंग करना शुरू कर चुके थे। उन्हीं दिनों भारत में टिकटॉक ट्रेंड कर रहा था, इसीलिए विशाल ने भी टिकटॉक पर वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया। टिकटॉक वीडियो बनाने की शुरुआत विशाल ने अप्रैल 2018 से की। शुरुआत में विशाल अपने रूम से ही वीडियो बनाकर पोस्ट कर रहे थे। इन वीडियोस को विशाल ने अपने दोस्तों को दिखाया, जिससे कि वो दोस्तों से पूछ सकें कि वो वीडियो में क्या सुधार कर सकते हैं, लेकिन मदद करने की जगह उनके दोस्त उन्हें ट्रोल करने लगे। दोस्तों के बीच उस टाइम विशाल का बहुत मजाक उड़ाया गया। विशाल को उनका मजाक उड़ाना बुरा तो लगा, लेकिन उन्होंने वीडियो बनाना बंद नहीं किया। उन्होंने सोचा कि फेमस होकर ही इन लोगों को चुप करा सकता हूँ, वरना अगर मैंने यहाँ से वीडियोस बनाना बंद कर दिया तो ये लोग हमेशा मेरा मजाक उड़ाएंगे। दोस्तों, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन प्रेस कर दें। हम ऐसी ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहते हैं। विशाल लगातार वीडियो डालते रहे और कुछ महीनों बाद उनकी वीडियोस भी चलने लगे। अब विशाल फेमस होने लगे थे। इसी फेम के चलते साल 2019 की स्टार्टिंग में उन्हें एक मीटअप करने का मौका मिला। इस मीटअप में कई फेमस टिकटॉक क्रिएटर आए थे। इसी में समीक्षा सूद और भाविन भानुशाली भी आए थे। हालांकि भाविन तब ज़्यादा फेमस नहीं थे, वो एज ए फैन इस मीटअप में आए थे, पर समीक्षा और विशाल उन्हें पहले से जानते थे। इस मीटअप में इन लोगों की जान पहचान हुई और दोस्ती हो गई। बातचीत करते हुए ही पता चला कि इन तीनों का घर मीरा रोड पर ही है। अब इन तीनों ने तय किया कि हम तीनों ही वीडियो क्रिएटर हैं, तो क्यों ना हम लोग साथ में मिलकर कॉमेडी और स्टोरी वीडियोस बनाएं। इसके लिए तीनों ही मान गए और अब ये लोग डेली मिलने लगे और डेली वीडियोस बनाने लगे। इन लोगों का ग्रुप बन गया और इस ग्रुप का इन लोगों ने नाम रखा तीन तिगाड़ा। यहाँ से इनकी दोस्ती भी बहुत गहरी होती चली गई और ये लोग तेज़ी से फेमस होते चले गए। जब टिकटॉक भारत से बैन किया गया तब तक विशाल टिकटॉक पर 13 मिलियन फॉलोवर्स क्रॉस कर चुके थे और भाविन और समीक्षा के भी 10 मिलियन प्लस फॉलोवर्स हो चुके थे। इन लोगों ने तीन तिगाड़ा नाम से एक यूट्यूब चैनल भी बनाया जिस पर अच्छे खासे व्यूज़ आते थे, पर बाद में इन लोगों ने उस पर वीडियोज़ डालना बंद कर दिया।
दरअसल टिकटॉक बैन होने के बाद ये लोग ज़्यादा साथ नज़र नहीं आए, क्योंकि इन लोगों को अलग अलग काम मिल रहे थे, तो टाइम की कमी की वजह से इनका साथ में वीडियोस बनाना भी बहुत कम हो गया। टिकटॉक के बाद विशाल ने इंस्टाग्राम रील्स वीडियोस बनाना शुरू कर दिया। उन्हें म्यूजिक वीडियोस मिलने लगे और फैशन मॉडल के तौर पर भी काम करने लगे। विशाल ने इंस्टाग्राम से और ज़्यादा पॉपुलैरिटी हासिल की, इसी वजह से उन्हें मिला मौका big boss OTT season 3 का हिस्सा बनने का। बिग बॉस में भी विशाल ने काफ़ी प्रसिद्धि हासिल की। एक कंट्रोवर्शियल कमेंट के चलते बिग बॉस में विशाल को एक और कंटेस्टेंट अरमान मलिक ने थप्पड़ भी मार दिया था। इस थप्पड़ पर घर में तो नहीं पर घर से बाहर विशाल को बहुत सपोर्ट मिला और अरमान को बहुत गालियाँ, क्योंकि सब जानते हैं विशाल एक अच्छे संस्कारों वाला लड़का है और अरमान एक धोखेबाज इंसान है। बिग बॉस में विशाल बहुत एक्टिव नज़र आए, इसीलिए उन्हें वहाँ से भी बहुत प्रसिद्धि मिली। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं विशाल की लव लाइफ के बारे में। Vishal Pandey social media influencer Alia Hamidi के बहुत क्लोज हैं। इन दोनों की दोस्ती सोशल मीडिया के थ्रू ही हुई थी, जिसके बाद ये लोग मिलने लगे और क्लोज आते चले गए। ये दोनों तो अपना रिश्ता दोस्ती का ही बताते हैं, पर इनका बॉन्ड दोस्ती से बढ़कर है। ये लोग जब वीडियो नहीं बनाते हैं तब भी साथ नज़र आते हैं, साथ में ही घूमने जाते हैं। ये बात लगभग कंफर्म है कि आलिया विशाल की गर्लफ्रेंड हैं।
दूध।
सुन, I'm sorry.
अगली बार से रोस्ट करेगा?
नहीं करूँगा, ठीक है?
सारांगे।
तो दूध पी लूँ थोड़ा सा?
सॉरी बोल दिया ना।
तो दूध पी लेता हूँ ना, मेहनत की।
वो एक्चुअली मैंने ना नमक डालना भूल गई।
दूध में नमक।
हाँ, मैं एक्चुअली समझ रही थी कि ये दूध गर्म होना चाहिए तो उसमें शक्कर डालना चाहिए, पर फिर उसके बाद थोड़ा पेस्ट बन गया और बेसन के बाद मैं दूध गर्म करके लाती हूँ ना।
तो फ्रेंड्स, ये थी लाइफ स्टोरी vishal pandey की। उम्मीद है वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो एंड तक देखा है तो वीडियो पर अपना रिस्पॉन्स लाइक, शेयर और कमेंट करके ज़रूर दें। आपकी हर कमेंट हमारे लिए बहुत वैल्यू रखती है। वीडियो एंड तक देखने के लिए thanks. हमारी हर अपडेट से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन प्रेस कर लें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में।